ओम नमो नारायन ओम नमो भगवदेवा सूदेवाए जैए श्री कृष्ण राधे राधे जैए गुरुदेव तन गुरुदेव भागवद गसकंद दसमा बैतानीस मां दियाए महराज को कुपजा ने मिलकर चंदन लगाना और भगवान ने तेसका कुप दूर करना श्री सुगदेव जी बोले कि प्रित्वी नाथ मालीज की प्रीत देकर प्रपरसन होकर तिसको भगती पदार्त दे वहां से आगे चले तो समर्णी गली में एक कुपरी चंदन के सरतर भलेर की कटोरियां भरी थाली दे बीच तरी रामे लिये खड़ी है उसने मनमोहन से पूशा तु कौन है अर जै चंदन के सर कहां से लाई है और वो बोली हे दीन दे आल मैं कंसकी दासी हूँ मेरा नाम कुपजा है नित चंदन राजा को लगाती हूँ और मन मैं तुम्हारे अगुनगाती हूँ तिसके परताब से आज आज आपका दर्शन पाए जन्म सकारत किया अर नेतरों को फल दिया अब दासीदा मनुर्थ ए है कि आप दी आगया पाऊं तो चंदन अपने हाथ से लगाऊं कुपजा की अदी भक्ती देखकर हरी ने कहा जो तेरी जी में है सो कर जो तेरी इस्षा में प्रसंदता है तो लगाए दे इतना पतन सुनते ही कुपजा ने बड़े चाओ हाओ से राम कृष्ण को चंदन अर्ची तब श्री कृष्ण चंदर ने उस दे मनदी प्रीद देखकर दिया कर पाऊं पर पाऊं धरा और दो उंगली उसकी ठोड़ी के तले धरकर ऐसा उचकारया की कुप सिद्धा कर दिखाया मन मोहन का हत लगते ही वो महासुंदरी होई और बहुत बेंती कर प्रभू ने कहने लगी कि हे किर्पा दिधान हे किर्पा नाथर जो आपने किर्पा कर इस दासी के दिख को सुद्ध किया है किर्पा कर अब घर भी चलिए घर पुटर कीजिए और बश्राम कर सम पूरन सुक दीजिए ए सुनहरी उसका हाथ पक्ड़ मुस्कराए कर कहने लगे हे सरम दूर हमारे कियो तैसरम दूर हमारे कियो मिलके सीतल चंदन दियो रूप सील घुन सुन्दर नी की तोसो प्रीत नरंतर जी की आए मिलेंगे कंस ही मार जो कहीं आगे चले मुरार तब कुबजा अपने घर जाए के केसर चंदन से चौक पूर कर रही हरी के मिलने की लालसा मन में धार मंगला चार करने लगी आबे तहा मतरा की नारी कहे अचंबा रहे निहारी धन धन कुबजा तेरे पाग जाको बिदने दियो सोहाग ऐसे कहां कठन तप कियो गोपी नाथ पेट तुझ लीयो हम नी के नहीं देखे हरी तुमसे मिले प्रीत अत करी ऐसे तहां करत सब नार मतरा देखत फिरत मुरार इसी बीज नगर देखते देखते सब समेत प्रभु धन पोर पर जाए पहुँचे श्री क्रिशन को अपने रंग राते माते देखते ही सबी पोर शिपाही रिसाए कर बोले इदर किदर चले आते हो अरे गुबालो दूर खड़े रहो तुमरा जहां क्या काम है एह राज दरबार है दुआरपालों की बानी अनसुनी कर रहरी तहां चले गए जहां तीर चाड जहां तीन चार ताड लंबा और बहुत मोटा भारी महादेव का दनुक पराव था जाते ही चट उठाए कमान चड़ाई कर ऐसा खींचा चुस हाथ टुकड़े ततकाल कर दिये जैसे हाथी गन्ने तोड़ डालता है तैसे तोड़ कर फैंक दिया एक कोतक देख जितने रखवाले कंस के तहां हाथ रखी करते थे सब शस्तर पकड़ कर मारने को उम्ड़े तब पलराम क्रिशन जी ने उसी तनुक दे टुकड़े पकड़ लिये जो सामने आया सो मार गिराया प्रवासी इस कोतक को देखा अपस में कहते थे कि बाई ये निच्चे है ईश्वर अवतार है राजा ने अपनी मोद को घर बैठे बुलाया है इदनों भाईयों को हाथ से अब जीता ना बचेगा इदर तनुक तूटने दा सब्द सुनके बैखा कर कंस अपने लोगों से पूछने लगा कि ये गोर सब्द किस्दा है इस भीच कितने एक लोग राजा दे जो दूर खड़े देखते थे वो जाप करे कि महराज की दुहाई राम कृशन ने आकर नगर में धूम मचाई है शिव का दनक तोड़कर सब रखवाले सुपाहियों मार डाला है इतनी बात के सुनते ही कंस ने बहुत से जोदा बुलाएकर कहा शीगर जाओ जैसे बढ़े कच्क उपाए शल बलक से दुनों को मार कर आओ कांसदी बानी सुन सभी सूर में नमशकार कर अस्तर सस्तर लेकर दोड़े इन सूर बीरों को सनमुख आये देख राम कृशन ऐसे तिन पर पड़े जैसे तीतर पर भाज पड़ता है और एक पलग में रुंड मुंड कर दिखाए जो लड़ा सो मरा जो भागा सो बचा जब बगवान ने देखा कि आपदा कोई सेवक जहां नहीं है तब बलराम जी से कहा कि भाई हमें आये बड़ी देर बही है डेरे पर चला जलिए क्योंकि बाबा नंद हमारा रस्ता देख कर ठक गए होंगे एक कहकर सब गवाल बालों समेथ बगवान डेरे को आए आते ही नंद महर से कहा कि बाबा नगर में जाकर पूबत मासा देखा और गोपग वालों ने अपने नवीन बस्तर दिखाए तब नंद जी बोले अरे क्रिशना तुमारी बादी नहीं जाती ये ब्रिज का गाओं नहीं है जहां लुट मार करोगे और कोई ना बोलेगा अरे ये कंश की नगरी है इस अस्थान कोई उपद्रब नहीं करना माता ने खाने को दिया है सो दीजिए इतनी बादे सुनते ही नद जी जो पदार्थ राम कृष्ण दे बास्ते संग लाए थे सो निकाल दिया और बहगवान ने सर्व सखाओं के साथ एकठे बैठ कर खा लिया इतनी कता कहकर स्री सुकदेव जी बोले महराज इदर तो पर्मानंद अपने डेरे में सर्व सखाओं दे साथ राजविलाज करते थे उदर कंश दिन इतनी बात सुन सुन पर्मचिंता को प्रापत हुआ ना उसको बैठे चैन था ना कड़ा होने में राम था मन ही मन में जलता था अपनी पीड किसी से ना कह सकता था जी दान बहुत गबराया और सवाब से उट मारे चिंता के मंदर में जाके सहजा पे सो रहा पर मारे डर के उसको नीद ना आई चो पै तीन पहर निस जागत गई लागी पल का नीद शिन पै तब सुप ना देखे मन माही फिरे सीस बिन दड़की ताही कब हू नगर तेल सिर पाए ताबे गदरा पर सुख ना है दसों मसान पूत संगली ये रक्त फुल की माला ही ये बर्ण रूप देखो चहूर तिन पर वैठे बाल कशोर महराज जिए जब कंश ने ऐसा सुपना देखा तब तो वह अती ब्याकल हो चौंके अर्शोच बिचार करता उट पर बाहर आया रहे अपने मंत्रियों को बुला भेजा मंत्री हाथ जोड़कर आयर कंश से कहने लगा कंश कहने लगा तो मभी जाओ रणभूमिका बनाओ औ पनंद अधिवर्जबासियों को और बस्देवर जदबंशियों को भी सवा में लिद लिया बठलाओ और जो देश देशों के राजा आये हैं तिनको भी मान संजुक्त मंचों पर बिठाओ इतने में भी इतने में में मैं भी आता हूँ कंश की आगे अपाए सभी रंग भूम से आये उसको चड़वाये कर बिशवाये अपना पटंबर तहां बिशाया और तुझा पता के तोरण बंदन बार मिंदाये और अनेक नेक पांदे बाजे बजवाये पुरह सब को बलाये पेजा तब सभी आये पर अपने अपने मंच पर जा बैठे इतने में राजा कंश भी अभिमान भरा अपने सिंगासन पर बैठा उसकाल देवता भी विमानों पर चड़े अकासे देख रहे हैं और समपूरन देशों के राजा भी तहां सज बज़कर बैठे हुए थे बताली समाधिया इसमाप्तमिति जैग गुरुदे बैठे रदे ओमना मुना रहे हैं